Hello friends, welcome back to Mooncakes. कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing well. तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही खूबसूरत और एलिगेंट सा Pineapple Cake. इसके लिए मैंने पहले अपने छः इंच के टिन में एक स्पॉन्ज बेक किया था, उसको मैंने तीन लेयर्स में कट कर लिया और मिडल वाला लेयर जो है ना अपने केक बेस पे मैंने स्टिक कर लिया with help of cream. मैंने अपने केक बेस को सोक किया फ्रेंड्स अपने पाइनएप्पल वाटर से, जो मैंने पाइनएप्पल चंक्स रेडी किए थे ना, उसमें जो सिरप होता है मैंने उसमें थोड़ा सा रेगुलर वाटर मिक्स करके फिर मैंने उसे सोकिंग की, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपको पाइनएप्पल चंक्स घर में रेडी करने हैं तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं वो वीडियो भी आपके साथ शेयर कर दूँगी। मैंने अपने व्हिप्ड क्रीम डाली, उसके ऊपर डाला मैंने पाइनएप्पल क्रश, उसके ऊपर डाले मैंने पाइनएप्पल के चंक्स, अपना सेकेंड लेयर डाला और साइड से उसको पहले कवर कर लिया। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स वीडियोस बनाने में इसकी एडिटिंग में ना बहुत मेहनत जाती है। तो अगर आपको पसंद आती है ना तो प्लीज़ लाइक किया कीजिए। मैंने वही सेम प्रोसेस फिर अपने सेकेंड लेयर में भी रिपीट किया। व्हिप्ड क्रीम, पाइनएप्पल के पाइनएप्पल का सिरप, पाइनएप्पल के चंक्स, उसके बाद मैंने डाले अपने साइड को मैंने कवर किया और उसके ऊपर से भी मैंने उसको अच्छे से सोक कर लिया। अब मैंने इसकी अच्छी सी फिनिशिंग कर दी। मैंने अभी अपने क्रीम में कुछ भी मिक्स नहीं किया फ्रेंड्स, सिर्फ पाइनएप्पल एसेंस के मैंने दो ड्रॉप्स मिक्स किए हैं और मैंने कुछ भी कोई भी कलर मिक्स नहीं किया है, ये बिल्कुल वाइट कलर है। लेकिन इसके बाद मैंने जो इसमें कलर यूज़ किया है ना वो बहुत ही प्रीटी सा शेड है। उसके लिए मैंने वाइट कलर के क्रीम में दो ड्रॉप्स डाले हैं सुपर रेड जेल के, एक ड्रॉप डाला है मैंने ऑरेंज कलर का और एक ड्रॉप डाला है मैंने येलो कलर का। वो शेड बहुत ही प्यारा सा रेडी हुआ है। मैंने अपने केक की फिनिशिंग करी, उसको साइड से मैंने कोम किया और ऊपर से मैंने स्वर्ल डिज़ाइन बनाया। कभी-कभी स्वर्ल डिज़ाइन ना फ्रेंड्स बहुत मुश्किल से बनता है, मतलब मेरे तो फर्स्ट टाइम में नहीं बना, वो थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, फिर सेकंड टाइम में वो जाके अच्छे से बना। ये देखिए, ये बिल्कुल खूबसूरत सा सेंटर में बन के आया है। अब इसके बाद मैंने देखिए जो कलर यूज़ किया है ना उसको मैंने साइड्स में लगाया, और साइड में लगाने के लिए कोई भी कलर अगर आपको चाहिए होगा ना फ्रेंड्स तो प्लीज़ आप पाइपिंग बैग यूज़ कीजिएगा, उससे बहुत ही अच्छे से स्प्रेड होता है इस कलर और मिक्स नहीं होता आपके बेस कलर में। मैंने साइड में उसको स्प्रेड किया, उसको फिर मैंने नीचे से स्क्रेप किया और उसके बाद मैंने इन दोनों कलर्स के बीच में और जो नोज़ल जिससे हम अपना बॉर्डर बनाते हैं ना उसे फिर मैंने पतली सी बॉर्डर बना दी।
हमेशा Pineapple Cake का मतलब ये नहीं होता ना फ्रेंड्स कि येलो कलर केक हो या बेसिक जो डिज़ाइन डिज़ाइन जो आते जा रहे हैं बेकरीज में वैसा ही कुछ हो। हम कुछ नया भी ट्राई कर सकते हैं और सच में नया बहुत खूबसूरत लगता है देखने में। मैंने साइड्स में उसको अपने हाथों को गोल गोल घुमाते हुए एक रोल सा डिज़ाइन बनाया और इसके बाद फिर मैंने जो नीचे ऑरेंज कलर का बेस मैंने रेडी किया था ना, उसे ही मैंने दो डिज़ाइंस बनाए, सिर्फ नोज़ल चेंज करके। मैं बताती हूँ कैसे। अगर आपको एक ही कलर से दो या तीन या ज़्यादा डिज़ाइंस बनाने हैं तो आप एक अलग सी पाइपिंग बैग में अपना नोज़ल डालिए। मैंने लीफ नोज़ल डाला है अपने खाली पाइपिंग बैग में। इसके बाद मैंने वो पाइपिंग बैग जिससे मैंने नीचे कोट किया था ना, उसको उसके अंदर डाल दिया। मैंने मतलब इसके अंदर हो गया दो पाइपिंग बैग और एक नोज़ल। अब मैंने इससे अपना डिज़ाइंस कंप्लीट किए। यह केक देखने के लिए ना फ्रेंड्स मेरी मम्मा भी बगल में खड़ी हो गई। उन्हें भी ये केक का कलर बहुत खूबसूरत लगा। वो बोल रही थी कि अब तुम्हारा केक का कलर ना बहुत ही प्यारा लग रहा है। आपको वीडियो में उनका हाथ नज़र आ रहा होगा। इसके बाद देखिए, आप इसी पाइपिंग बैग से अपना नोज़ल निकालिए और फिर इसमें दूसरा नोज़ल डालिए। मुझे रोजेट्स बनाने थे तो मैंने छोटे वाला स्टार नोज़ल यूज़ किया है। उसको मैंने अपने खाली पाइपिंग बैग में डाला और उसके बाद फिर उसमें मैंने डाला अपना ऑरेंज कलर जैसे मैंने पहले डाला था। ये देखिए, और फिर बिल्कुल मैंने सिंपली ऐसे ही रोजेट्स बना लिए जैसे मैंने नीचे का डिज़ाइन बनाया था। बहुत ही खूबसूरत और फ्रेश लुक लग रहा है ना केक का। मैंने छोटे छोटे रोजेट्स बनाए और फिर इसी क्रीम में जो थोड़ा सा बच गया था ना, इसी में मैंने फॉरेस्ट ग्रीन कलर के, फॉरेस्ट ग्रीन जेल कलर के दो ड्रॉप्स डाले और उसको अच्छे से मिक्स किया और फिर इससे मैंने लीव्स बनाए जो बहुत डार्क कलर में हो गया था। फिर तो डार्क कलर के लीव्स ना इससे इसमें बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। इसका डिज़ाइन बहुत ही उभर के आ रहा था इस लीव्स के कारण। आप बताइए आपको मेरे केक का लुक कैसा लग रहा है? अगर पसंद आ रहा है ना तो प्लीज़ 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 कमेंट कीजिएगा। अब इसमें मैंने डाले थोड़े से ऊपर से पर्ल्स, अपने एडिबल पर्ल्स। और ये रहा मेरे केक का फाइनल लुक। मेरे वीडियो को पूरा देखने के लिए friends thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में।